Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 27 साइंस सब्जेक्ट की है बेटा, 22 तारीख की है और सेवन्थ क्लास के बच्चों के लिए, ठीक है, जिसमें हम लाइट वाला चैप्टर कर रहे हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। ओके, आज हम जानेंगे रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होती क्या है। तो देखो बेटा, we have learned that light travel along a straight line path as it cannot pass through a bent pipe. तो बेटा हमने लास्ट वर्कशीट में जाना था कि जो लाइट होती है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन के साथ साथ या सीधी रेखा में गमन करती है, टेढ़ी मेढ़ी नहीं चलती और वो टेढ़े पाइप से हम उसको देख भी नहीं सकते। But what will happen when light falls on a polished और ए शाइनी सरफेस। परंतु क्या होता है बेटा जब वो लाइट जो है एक चमकदार सतह पर गिरती है या शाइनी सरफेस पर गिरती है, तो क्या होता है बेटा वो हम जानेंगे यहाँ पर। तो देखो, when light falls on a shiny surface its direction of a propagation gets change, ठीक है। तो जब एक लाइट, मान लो ये शाइनी सरफेस है या मिरर है, इस पर लाइट पड़ती है तो यहाँ चमकदार है ये सतह, तो ये इसकी दिशा बदल जाती है। इसको जाना तो ऐसे था और ये ऐसे जाती है, मुड़ जाती है, ठीक है। तो when light fall on a shiny surface its direction of propagation, ठीक है, इसके जाने वाली जो दिशा है वो चेंज हो जाती है। एग्जाम्पल के लिए a shiny shining stainless steel plate और ए प्लेट सॉरी और ए शाइनिंग स्टील स्पून और even the surface of water can change the direction of light. तो यानी कि बेटा जो एक स्टेनलेस स्टील प्लेट होती है या शाइनिंग स्टील स्पून होती है या फिर जो सरफेस होता है वाटर का, वो सभी क्या करते हैं, डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। चमकदार जब घर में बर्तन आते हैं तो इसमें अपना चेहरा देख सकते हो, तो वो कब देख सकते हो, जब रिफ्लेक्शन होता है उसके अंदर, ठीक है। या पानी की सतह पर भी आप देख सकते हो, क्योंकि ये कैसे कार्य करती है, एक मिरर की तरह कार्य करती है, जैसे घरों में लगा होता है। अब मिरर क्या होता है, एनी पॉलिश्ड और a shiny surface can act as a mirror. तो कोई भी पॉलिश्ड या फिर शाइनी सरफेस जो होता है वो एक मिरर की तरह एक्ट करता है, ठीक है। अब रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या होती है बेटा, the change of direction of a light by a mirror is called reflection of light, ठीक है। तो जो डायरेक्शन में चेंज आता है लाइट में किसी मिरर के कारण, तो वो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होती है, ठीक है। अब बेटा देखो आगे क्या है, object become visible only when light reflected from the from them reaches our eyes. तो बेटा हम जितने भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको कैसे देख पा रहे हैं, ठीक है। अब हम उनको कैसे देख पाते हैं, क्योंकि जो लाइट होती है वो पहले उन ऑब्जेक्ट पर गिरती है और फिर हमारी आंखों में आती है वो रिफ्लेक्ट होकर, ठीक है, तब हम देख पाते हैं। नहीं तो वस्तुएं तो वहीं होती है लेकिन हम अंधेरे में नहीं देख पाते क्योंकि वहाँ पर लाइट नहीं होती, ठीक है। अब बेटा image formed by a plane mirror, तो जो इमेज बनती है प्लेन मिरर के द्वारा वो कैसे बनती है वो हम जानेंगे, क्योंकि मिरर कई तरीके के होते हैं, बट आज हम जानेंगे इस क्लास में सिर्फ प्लेन मिरर के बारे में। ओके, बड़ी क्लासेज में जानोगे बाकी, और ये हमेशा आपका चैप्टर चलेगा बड़ी क्लासेज में भी, तो ध्यान से समझना है। Let us learn with an activity. Place a lighted candle in front of a plane mirror. तो आपको क्या करना है, एक एक्टिविटी करनी है, एक मिरर लेना, उसके आगे आपको एक कैंडल रखनी है, ठीक है। फिर try to set the flame of a candle in mirror, और फिर आपको वो फ्लेम जो है मिरर में देखने की कोशिश करनी है, ठीक है। It appears as if a similar candle is placed behind the mirror. तो ये हमें कुछ ऐसा दिखेगा कि एक और कैंडल उसमें दिखाई देगी मिरर के पीछे। The candle which appear behind the mirror is the image of the lighted candle. तो वो क्या होती है बेटा, वो उस लाइटेड कैंडल की इमेज होती है जो कि मिरर के द्वारा बनाई गई होती है। Now move the candle to different position in front of mirror, observe the image in each case. फिर आपको क्या करना है, उस मोमबत्ती को आगे पीछे ऊपर नीचे घुमा के देखना है और ऑब्जर्व करना है। जैसे यहाँ पर दिखाई गई है, ये मिरर है, ये मोमबत्ती इसके सामने रखी और इस दर्पण के पीछे हमें ऐसी ही दिखाई देती है। अब क्या नोटिस करोगे बेटा, जितने डिस्टेंस पर है उतनी ही दर्पण के पीछे दिखाई देगी, जितना साइज है उतनी ही दिखाई देगी। अब तुम मिरर के सामने खड़े होते हो तो तुम्हें क्या अपना सर नीचे और पैर ऊपर दिखाई देते हैं? जैसा सर होता वैसा ही दिखता है, ठीक है। जितने साइज होता उतना ही दिखता है, ऐसा तो है नहीं पतले खड़े हुए मोटे दिख गए, मोटे खड़े थे पतले दिख गए, ठीक है, और उतनी ही दूरी पर दिखाई देता है। तो हमने क्या ऑब्जर्व करेंगे हम उसमें, in a plane mirror the image is form behind the mirror, दर्पण के पीछे बनेगी। इरेक्ट मतलब सीधी, सीधी बनती है। ऑफ द सेम साइज, और सेम साइज की बनती है। Is at the same distance from the mirror as the object is in front of it, और सेम डिस्टेंस पर होती है, ठीक है। जैसा कि ऑब्जेक्ट उसके दर्पण के सामने जितनी दूरी पर होता है उतनी दूरी पर वो हमें पीछे दिखाई देती है। ओके, अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट देखो, write three examples of things from daily use which act like a mirror. तो आपको तीन एग्जाम्पल लिखने हैं जो कि मिरर की तरह एक्ट करते हैं डेली लाइफ में। तो देखो बेटा यहाँ दे भी रखे हैं और अपनी तरफ से भी लिख सकते हो कि शाइनिंग स्टील स्पून और जो क्या नाम है सरफेस जो है वाटर का वो भी, और शाइनिंग स्टेनलेस स्टील प्लेट। और इसके अलावा बेटा आपकी जो वॉच का, वॉच का होता है मिरर वो वाला भी, ठीक है, वो तो खैर मिरर ही है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें जिसको आप कह सकते हो, जो आपकी स्क्रीन होती है फ़ोन की, उसमें भी अगर आप उसको बंद कर दोगे तो उसमें आपको अपना चेहरा दिखाई देता है, ठीक है। अब नेक्स्ट बेटा क्वेश्चन क्या है आपका, what do you mean by the reflection of light. तो हमने अभी पढ़ा बेटा, the change of direction of a light by a mirror is called reflection of light. तो ये लिख दोगे आप इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, write four properties of an image form by a plane mirror. तो देखो write four properties, four properties कैसे लिखोगे, फर्स्ट है आपकी in a plane mirror image is form behind the mirror, दूसरी इट इज इरेक्ट, तीसरा बेटा लिखोगे इट इज ऑफ, ठीक है, इट इज लगा के ऑफ सेम साइज, ठीक है। फोर्थ लिखोगे इट Is at the same distance from the mirror as the object in front of it. तो ये आपके चार पॉइंट्स हो जाएंगे, ठीक है। अब how do object become visible to us, अब हम ऑब्जेक्ट्स को देख कैसे पाते हैं? तो देखो, objects become visible only when light reflected from them reaches our eyes. तो जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो हमें तभी विजिबल होते हैं जब वो हमारी आंखों पर पड़ता है प्रकाश उस ऑब्जेक्ट से आकर, ठीक है। तो ये लिख दोगे आप इसमें। ये थी बेटा आपकी बहुत ही इंटरेस्टिंग सी वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ समझ आई होगी। समझ आई तो बेटा प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.